नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। अभिषेक मनु सिंघवी ने तेलंगाना से राज्यसभा सीट के लिए अपना नामांकन दाखिल कर दिया है और जो राज्यसभा सीट के लिए अभिषेक मनु सिंघवी ने नामांकन दाखिल किया है उस पे जो बड़ी खबर आई है कि कैसे अभिषेक मनु सिंघवी को बड़ा झटका लग सकता है और सुप्रीम कोर्ट से क्या बड़ी खबर आई है, क्या बड़ा झटका मिला है अभिषेक मनु सिंघवी को, इस विषय में भी बात करेंगे और कैसे इनकी वकालत तक चली जाएगी, यही तमाम चीजें इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि अभिषेक मनु सिंघवी तेलंगाना से राज्यसभा सीट के लिए इन्होंने नामांकन दाखिल कर दिया है और अभिषेक मनु सिंघवी राज्यसभा चुनाव में पहले भी शर्मसार हुए हैं, इनकी बहुत करारी हार हुई है, बहुत ही गंदे तरीके से ये हारे हैं। लेकिन फिर भी इन्होंने रेवंत रेड्डी के कहने पे, तेलंगाना के सीएम हैं, इनके कहने पे और कांग्रेस पार्टी के तरफ से इनको लालच दी गई कि आप जो तेलंगाना से राज्यसभा सीट के लिए चुनाव लड़िए आप जीत जाएंगे। ये एक उपहार दिया गया, इनको इनाम दिया गया। मतलब कि अभिषेक मनु सिंघवी चाहते हैं कि किसी तरीके से राज्यसभा पहुंच जाया जाए। इसके लिए पूरी तरीके से तिकड़मबाजी चल रही है और अंदर अंदर ही सेटिंग चल रही है। लेकिन जो फरवरी में राज्यसभा सीट के लिए चुनाव लड़े अभिषेक मनु सिंघवी, जिसमें बहुत कड़ी और बहुत ही तगड़ी हार इनको मिली है, आपको बता दें कि कांग्रेस ने हिमाचल प्रदेश में हो रहे राज्यसभा चुनाव के लिए इनको उतारा था दोस्तों, और बहुत जोर शोर से प्रचार प्रसार भी अभिषेक मनु सिंघवी ने किया था और कांग्रेस पार्टी ने भी बहुत समर्थन किया था। लेकिन हुआ क्या, बहुत बुरी तरीके से हिमाचल प्रदेश में जब ये चुनावी रैली में उतरे, इनको सफलता नहीं मिली और बहुत शर्मसार होना पड़ा और बहुत बुरी तरीके से हार गए अभिषेक मनु सिंघवी। तो उस वक्त बहुत कोशिशें थी, बहुत उम्मीदें थी कि हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा पहुंचने का एक रास्ता दिख रहा था और कांग्रेस पार्टी ने वो रास्ता इनको दिखाया था और सपोर्ट भी किया था। लेकिन आप एक तरफ वकालत करिएगा और वकालत में भ्रष्टाचारियों को बचाइएगा तो फिर तो स्टेट लेवल पे जब चुनाव होगा तो उसमें तो जनता जवाब देगी। लेकिन तेलंगाना में जो इनको आसार दिख रहा है जीतने का, क्योंकि वहां पर कांग्रेस पार्टी की सरकार है, रेवंत रेड्डी की सरकार है, तो वहां पे उम्मीद दिख रही है अभिषेक मनु सिंघवी को कि राज्यसभा तो पहुंच जाएंगे।
दोस्तों, कांग्रेस पार्टी में बहुत सारे वकील हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि अभिषेक मनु सिंघवी कांग्रेस पार्टी के नेता होने के साथ-साथ एक बड़े वकील भी हैं और ये गारंटी देते हैं कि आप कितने बड़े भ्रष्टाचार के मामले में फंस जाइए, हम आपको जमानत दिलवा देंगे। और इन्होंने एग्जाम्पल के तौर पे मोदी सरनेम केस में राहुल गांधी को जमानत दिलवाया, नेशनल हेराल्ड मामले में राहुल गांधी सोनिया गांधी को जमानत दिलवाई। तो ऐसे तमाम इन्होंने एग्जाम्पल सेट कर रखे हैं जिससे कोई झुठला नहीं सकता है। लेकिन अब आपको बता दें कि जिस तरीके से आज कांग्रेस पार्टी की वकालत कर रहे हैं अभिषेक मनु सिंघवी और साथ-साथ आम आदमी पार्टी की भी वकालत कर रहे हैं, दोनों पार्टी का ठेका लेके बैठे हुए हैं कि हम तो जमानत दिलवा देंगे। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि आम आदमी पार्टी के संयोजक दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को ये जमानत नहीं दिलवा पा रहे हैं। भले इनके पूर्व मंत्री हों या फिर नेता हों, वो लोग जमानत पे बाहर आ जा रहे हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी के संयोजक जो हैं वो जेल से बाहर नहीं आ पा रहे हैं। और इस बार तो और बड़ी लताड़ लगी और कावेरी बावेजा ने लंबी लताड़ लगाते हुए सख्त सजा सुनाई और फिर से 27 अगस्त तक न्यायिक हिरासत बढ़ा दी अरविंद केजरीवाल का। यानी एक और बड़ा झटका अभिषेक मनु सिंघवी को। सुप्रीम कोर्ट में भी गई थी याचिका, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी पूरी तरीके से फटकार लगाई। यानी एक बड़ा झटका अभिषेक मनु सिंघवी को सुप्रीम कोर्ट के तरफ से भी है। यानी ये पूरा मामला आपको यहां पर यह है कि जिस तरीके से अभिषेक मनु सिंघवी बार-बार मुद्दों को उठाते हैं, चाहे वो अपनी वकालत करते हों या फिर कोर्ट में जाते हों और दलीलें देते हों, लेकिन अब एक और बड़ा मामला सामने ये आ गया है कि कोलकाता में जो हॉरर रेप हुआ उस मामले में अभिषेक मनु सिंघवी की चुप्पी और सोशल मीडिया पे लोगों ने ट्रोल करना शुरू कर दिया अभिषेक मनु सिंघवी को। ये बार-बार जो वकालत करते हैं, दलीलें देते हैं, क्या सिर्फ भ्रष्टाचारियों के लिए ही ये न्याय के मंदिर में खड़े होंगे? जब इतना ही इनको देश की सेवा करना है और आप कांग्रेस के नेता हैं और नेता का मतलब होता है जनता का सेवा करना, क्या कोई संवेदना नहीं है उस पीड़िता के साथ अभिषेक मनु सिंघवी का जिसका रेप हुआ? सोशल मीडिया पे लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि अभिषेक मनु सिंघवी फ्री में केस लड़ेंगे, उस आरोपी को सजा दिलवाने के लिए फ्री में केस लड़ेंगे। और मणिपुर हिंसा को लेकर के ये सारे लोग कूद करके आए थे और पूरी तरीके से चाटुकारिता करी थी और बीजेपी शासित राज्य था इसीलिए। लेकिन आज अभिषेक मनु सिंघवी की चुप्पी बहुत सारे सवालों को खड़ा करती है कि आखिर अभिषेक मनु सिंघवी क्यों चुप है।
अब यहां पर दोस्तों यह भी बड़ी खबर आ रही है कि अभिषेक मनु सिंघवी जो है वो सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस के ही केस लड़ेंगे और साथ साथ आम आदमी पार्टी का भी, क्योंकि इससे ऊपर ये कैसे सोच सकते हैं, क्योंकि इनके पास उतना समय नहीं होता है। ये दो पार्टी से जब छूटे तब तो कोई दूसरा केस हैंड ओवर ले, तो इसी में बहुत सारे केस जो है वो चल रहे हैं। अब यहां पर आपको यह भी मैं बता दूं कि क्या कांग्रेस पार्टी की चाटुकारिता करने का मतलब ये थोड़े ना होता है कि आपके अंदर का इंसानियत मर गया, आप दूसरों के लिए भला नहीं सोचेंगे। आप कांग्रेस पार्टी के नेता हैं तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि जो पीड़िता है उसके लिए आपको दर्द नहीं है। तो इस पर कोई रिएक्शन नहीं देना और स्टेटमेंट नहीं देना बहुत बड़ी लतार एक आप समझ सकते हैं। सोशल मीडिया पे पूरी तरीके से अभिषेक मनु सिंघवी को लेकर के बहुत तरह की मीम्स बन रहे हैं। अब यहां पर दोस्तों ये भी बात कही जा रही है कि अभिषेक मनु सिंघवी राहुल गांधी को लेकर के हमेशा टीका टिप्पणी करते हैं। अभी सुब्रमण्यम स्वामी जो है नागरिकता रद्द करने को लेकर के गृह मंत्रालय से मांग कर रहे हैं कि अदालत गृह मंत्रालय को आदेश दे कि राहुल गांधी ब्रिटेन की नागरिकता लेकर के बैठे हुए हैं, गृह मंत्रालय इनकी नागरिकता रद्द करे राहुल गांधी की। तो इसको लेकर के अभिषेक मनु सिंघवी ने उनको डिफेंड किया था कि ऐसा कुछ नहीं है। तो खैर उनके लिए अभिषेक मनु सिंघवी तो हैं, लेकिन सबसे बड़ा बात यह है कि जो दौड़ते हुए मणिपुर पहुंच जाते हैं और मणिपुर में जो हुई हिंसा बीजेपी शासित राज्यों में राहुल गांधी वहां पहुंच जाते हैं, लेकिन आज कोलकाता में जो कांड हुआ वहां दौड़ करके नहीं गए राहुल गांधी। तो सीधा सवाल पूछना चाहिए अभिषेक मनु सिंघवी को कि क्यों आप नहीं गए कोलकाता हॉरर रेप कांड मामले में, उनकी पीड़िता से माताश्री से क्यों नहीं मिले, उनके परिवार को अभी हिम्मत की जरूरत है। अब इस मामले में देखिए एक बड़ी खबर आई है और बड़ा ही शोचनीय स्टेटमेंट आया है, और ये स्टेटमेंट कौन दे रहा है? ये स्टेटमेंट राकेश टिकैत दे रहा, जो कि किसानों का अपने आप को वफादार कहता है और कहते हैं कि मैं सौदागर हूं किसानों का। तो कोलकाता रेप मामले में राकेश टिकैत ने स्टेटमेंट दिया है कि सरकार को बदनाम करने का प्रोपोगेंडा चलाया जा रहा है। बताइए कि एक तो उस लड़की के साथ, ट्रेनी डॉक्टर के साथ इस तरह का कांड हो गया, उनके परिवार के साथ क्या बीता होगा? उस परिवार के प्रति संवेदना होने के लिए इनको स्टेटमेंट देना चाहिए। तो ये कह रहे हैं कि सरकार को बदनाम करने का प्रोपोगेंडा रचा जा रहा है। अब आप मुझे बताइए कि सरकार को बदनाम करने की आपको ज्यादा चिंता है या फिर जिस लड़की के साथ, जो ट्रेनी डॉक्टर के साथ इस तरह का कुकर्म कांड हो गया उसकी चिंता है? आपको यह चिंता है कि ममता बनर्जी की सरकार ना खत्म हो जाए। तो चाटुकारिता की भी एक सीमा होती है, उस सीमा को पार कर दिया राकेश टिकैत ने। आगे कहते हैं कि कानून के हिसाब से कार्रवाई होगी। अगर कानून के हिसाब से कार्रवाई हुई होती तो पहले दिन ही छह घंटे के अंदर एफआईआर दर्ज होता और पूरा मामला सेट हो जाता। लेकिन जब पूरा बवाल हुआ, बखेरा हुआ, मीडिया में चारों तरफ खबरें बनने लगी, तब जाकर के एक्शन हुआ। मणिपुर पर कोई नहीं बोलता, राकेश टिकैत का यह स्टेटमेंट है। कैसे कोई नहीं बोलता? राहुल गांधी कूद करके गए थे मणिपुर, आप भी बोले थे, संसद में हंगामा हुआ था। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने तो यहां तक कह दिया कि अगर सेंट्रल एजेंसी, सेंट्रल गवर्नमेंट अगर कुछ नहीं करेगी तो हम करेंगे। अभिषेक मनु सिंघवी ने बोला था। ऐसे तमाम लोगों ने मणिपुर हिंसा को लेकर के बोला था। तो राकेश टिकैत आज ये कह रहे हैं चाटुकारिता की सीमा को पार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मणिपुर पर किसी ने कोई कुछ नहीं बोला। यहां पर आगे यह भी राकेश टिकैत कहते हैं कि पूरे देश में दस दिन से यही मुद्दा क्यों उठाया जा रहा है। अगर राकेश टिकैत जी इस दस दिनों से अगर मुद्दा पूरे देश में नहीं उठाया जाता तो आज मामला बहुत सारे ऐसे होते हैं कांड जो दब जाते हैं, जिसके बारे में कोई जानता भी नहीं। आज देख लीजिए कि बहुत सारे नियम कानून गृह मंत्रालय की तरफ से आ रहा है। हर दो घंटे पे आपको रिपोर्ट करना है स्टेट गवर्नमेंट को, स्टेट पुलिस को। ये सब पहले नियम नहीं था, लेकिन इस घटना के बाद आप जो फांकी मारते हैं, भुंजा पार्टी करते हैं, वो सब खत्म हो गया। आपको रिपोर्ट देना है होम मिनिस्ट्री को, गृह मंत्रालय को। और सबसे बड़ी बात तो ये कि अगर डॉक्टर्स के साथ अगर कुछ भी छेड़छाड़ होता है, कुछ भी ऐसा व्यवहार होता है गलत, छह घंटे के अंदर एफआईआर दर्ज होना चाहिए। आगे राकेश टिकैत ये भी कहते हैं कि बीजेपी शासित राज्य में होगा तो कुछ नहीं होगा। अरे कैसे नहीं होगा? मणिपुर में हुआ तो शांति का माहौल नहीं था, हंगामा हो रहा था और बीजेपी ने तुरंत एक्शन लिया, जितना हो सकता है उतना एक्शन लिया और लोगों पे कार्रवाई भी करी और सजा भी हुआ। तो आप जो ये बात कह रहे हैं कि दस दिन से यही मुद्दा उठाया जा रहा, अगर दस दिन से ये मुद्दा नहीं उठाया जाता तो बहुत सारे बदलाव अभी नहीं होते। मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया और सुप्रीम कोर्ट ने तो स्टेट पुलिस से लेकर के तमाम सीएम तक को भी लताड़ लगा दी और पूरी तरीके से कार्रवाई करने का आदेश भी दे दिया। सीबीआई ने एएसआई को समन किया, दौड़ करके वो एएसआई जो है वो सीबीआई के दफ्तर में जाते हैं मीडिया से बचते हुए। तो ये सब दस दिनों का मेहनत है, जिन लोगों ने इतना मेहनत करके इस मुद्दे को आगे तक ले गए और उस आरोपी को सजा भी मिला। हालांकि इसमें बहुत सारे इन्वॉल्व हैं लोग, अभी जांच चल रहा है। हालांकि आप क्या सोचते हैं जरूर कमेंट करके बताइएगा। धन्यवाद।